हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको बिल्कुल अलग तरीके से और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आलू से हम लोग बिल्कुल अलग तरीके से नाश्ता कैसे बना सकते हैं वो बताऊंगी। तो आप देख सकते हैं आलू से नाश्ते बनाने के लिए सबसे पहले इस टाइम मैंने तीन इस टाइप के छोटे आलू लिए हैं। मैंने इस टाइम छोटे साइज़ के आलू लिए हैं, आप देख सकते हैं ये। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने इसके छिलके निकाल कर इस तरीके से काट लिया है। आप कोई से भी साइज़ के आलू ले सकते हैं और आपके घर में जितने मेंबर्स हो आप उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं आलू। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने आलूओं को काट लिया और ये लिया है मैंने जार। तो जार में आलू डालना है और ये बहुत ही ज़्यादा अलग तरीके के नाश्ता बनेगा। तो एक बार आप बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और आपके घर में सभी को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और आप, अगर आप इस तरीके से नाश्ता बनाएंगे तो। तो अब इस तरीके से आप देख सकते हैं आलूओं को डाल देना है, ये बिल्कुल ईजीली बन जाता है नाश्ता। और इसमें ख़ास बात यह है कि बिल्कुल अलग तरीके से बनता है नाश्ता। तो आप देख सकते हैं ये इस टाइम मैंने हरी मिर्च और अदरक लिए हैं, दो से तीन इस टाइम मैंने हरी मिर्च ली है और आप देख सकते हैं दो बड़े पीस मैंने अदरक लिए हैं। तो अदरक को भी डाल देना। और ये लिया है मैंने दही। तो दही इस नाश्ते में डेढ़ सौ ग्राम के लगभग डालना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से जो घर में ही दही होता है वही मैंने लिया है और उसी को मैं डाल रही हूँ इस तरीके से। और आप दही की जगह छाछ का भी यूज़ कर सकते हैं, पर इस टाइम दही का होना बिल्कुल ज़रूरी है। आप दही डालना आपको बिल्कुल ज़रूरी है, कंपलसरी है ये, क्योंकि इसी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और जो नाश्ता है उसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो अब अच्छी तरीके से इन सभी चीज़ों को पीस लेना है। तो अब इनको पीस लेंगे बिल्कुल अच्छी तरीके से बारीक ग्राइंडर में। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने इसको पीस लिया है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये बिल्कुल ईजिली पिस जाती है ग्राइंडर में। तो इस तरीके से मैंने ढक्कन भी खोल लिया है, आप देख सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ इस तरीके का बैटर की कंसिस्टेंसी हो चुकी है। और जैसा कि मैंने आपको कहा है डेढ़ सौ ग्राम के लगभग ही आप मैंने इस टाइम दही का यूज़ किया है। तो सबसे पहले बैटर डालेंगे इस तरीके से जो मैंने पीस लिया था दही का और आलू का। और अब इसमें सूजी डालना है। तो सूजी इस टाइम मैंने साढ़े चार सौ ग्राम के लगभग यूज़ किए, तो सूजी डाल देना है। और आपको मैं बता देती हूँ सूजी भी मैंने पीस कर ली थी। सूजी को मैंने पहले बिल्कुल अच्छी तरीके से बारीक पीस लिया था। और मार्केट में दो टाइप की सूजी आती है, एक मोटी वाली और एक बारीक वाली। तो आपके पास जो भी है आप उसको ही पीस के डाल सकते हैं। अगर थोड़ी मोटी वाली है तो आप उसको पीस कर डाल सकते हैं, बारीक वाली है तो आप उसको नॉर्मली भी डाल सकते हैं। तो अब इस तरीके से पीस लेना है। और अभी तक जिन्होंने मेरा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। और आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये ना ही ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। तो अब इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करना है। तो सबसे पहले इसमें हम लोग ब्लैक पेपर डाल लेंगे, काले मिर्च का पाउडर लिया आप देख सकते हैं मैंने आधी चम्मच के लगभग। और अब इसमें नमक डाल देना है। तो नमक मैंने आप इस टाइम अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। तो एक मैंने फुल चम्मच इसमें नमक डाली है। तो नमक को भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है।
तो नमक और काली मिर्च पाउडर को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब अगर आपके पास काली मिर्च पाउडर नहीं है तो आप जो रेड चिली फ्लेक्स होते हैं उसका भी यूज़ कर सकते हैं। बट ये जो काली मिर्च पाउडर होती है, इससे ये फ़ायदा, एक फ़ायदा और होता है कि हम लोगों की आँखों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा फ़ायदा करती हैं। तो इस तरीके से आप डालेंगे तो इस पेस्ट में तो और भी टेस्ट भी अच्छा आएगा और हम लोगों की हेल्थ के लिए भी अच्छी रहती है। तो इस तरीके से सभी चीज़ें मिक्स होने के बाद अब इसमें इनो डालना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इनो लिया एक पैकेट फुल, तो एक पैकेट ही हम लोगों को डाल देना है इस टाइम इनो। और इनो डालने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि जो रिएक्शन है वो जल्दी स्टार्ट हो सके इनो का। तो अब अच्छी तरीके से बैटर में मिक्स कर लेना है इनो को। और आप खुद भी देख सकते हैं कितने ईजीली ये नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। तो आप घर में कितने ईजीली ये आलू से नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं और आपके घर में सभी को ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा, आप यकीन मानिए इस तरीके से आप बनाएंगे तो। और इसमें ना तो ज़्यादा झंझट है और ना ही आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ये बन के तैयार हो चुका है पेस्ट। ये मैंने केक टिन लिया है, आप देख सकते हैं इस तरीके से। और ये ऑयल इसमें थोड़ा सा मैंने डाल रखा था, तो ऑयल को इस तरीके से अच्छी तरीके से सभी साइड से ग्रीस कर देंगे। और इस नाश्ते का एक और फ़ायदा, आपको बटर पेपर लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, ये आराम से ही बन जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ऑयल मैंने ग्रीस कर लिया है। तो अब बैटर को डाल देना है। और बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं इस तरीके की रखनी है, आपको ज़्यादा पतली भी नहीं रखनी है और ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं रखनी है एकदम से। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं इस टाइम मैंने बैटर को डाल दिया। और ये आप देख सकते हैं इस टाइम मैंने ये कढ़ाई लिया, कढ़ाई में मैंने पानी रख दिया और मैंने आपको चेक करके भी दिखा दिया कि आराम से आ जाएगा हम लोगों का केक टिन भी। तो अब इसको रख देना है और पानी को अच्छी तरीके से आप देख सकते हैं एक लीटर इस टाइम मैंने पानी लिया था, तो पानी को अच्छी तरीके से उबाल आने तक मैंने पकाया है, गरम किया और फिर ही केक टिन रखा है इस तरीके से। तो 20 से 25 मिनट इसको हम लोगों को स्टीम करना था, तो स्टीम हो चुकी है, तो एक बार चेक कर लेते हैं। तो बिल्कुल ईजीली आप चेक कर सकते हो, तो बिल्कुल भी चक्कू में नहीं लगा है, इसका मतलब ये बनकर तैयार हो चुका है। तो अब इसको ठंडा कर कर निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको ठंडा करने के बाद निकाल लिया और कितना ज़्यादा स्पंजी बना है, कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये। और आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से आप बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। और केक टिन में भी बिल्कुल भी नहीं लगा है, मैं आपको ये भी दिखा देती हूँ। तो अब इसका तड़का बनाकर तैयार करेंगे। तो तड़का इस तरीके से मैं लोहे के तवे पे बना रही हूँ। तो इसमें ऑयल डालना है सबसे पहले तो। तो ऑयल आप देख सकते हैं एक चम्मच के लगभग मैंने डाल दिया। तो ऑयल को गर्म कर लेना है। तो ऑयल गर्म होने के बाद अब इसमें राई डालना है, जो मोटी वाली राई होती है वो डालना है इस टाइम। और जीरा डालना है अब इसमें आधी चम्मच के लगभग। और अगर आप चाहें तो कड़ी पत्ता डाल सकते हैं, हरी मिर्च डाल सकते हैं। तो इस टाइम मैं बिल्कुल कम हरी मिर्च का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि बिल्कुल ये बहुत ही ज़्यादा तीखा नाश्ता बना है, क्योंकि मैंने पहले भी हरी मिर्च का यूज़ किया है और फिर काले मिर्च पाउडर का भी यूज़ किया था। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं तड़का बन के तैयार हो चुका है और इसके ऊपर मैंने डाल भी दिया है। तो कितना अच्छा लग रहा है और कितना ज़्यादा स्पंजी बना है, अंदर से भी बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि एक साइड से भी नहीं सिका हो। तो मैं आपको एक बार कट कर कर भी इसको दिखा देती हूँ अंदर से चेक करवाने के लिए।
तो आप देख सकते हैं इस तरीके से कट कर लेना है। तो कितने इजीली से कट हो रहा है। तो हमारी सिंपल तरीके से ये aloo ka nashta बनाने की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके बताएं। आप इसको सॉस की चट सॉस के साथ खा सकते हैं, किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि चिपचिपा है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, थैंक यू, बाय बाय।